कैसे हैं ATC ऑफिसर्स? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। मैं Rk मिश्रा आज बात करूंगा यार प्लेन मिरर के बारे में, किस तरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आते हैं। देखो मिरर आपको कहीं ना कहीं कई तरह के होते हैं, प्लेन होते हैं, कॉन्वेक्स होते हैं, कॉन्केव होते हैं, प्लेन कॉन्वेक्स होते हैं, प्लेन कॉन्वेक्स होते हैं। तो आज इस वीडियो में, छोटे से वीडियो में बात करूंगा कि प्लेन मिरर से किस किस तरह के क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आ सकते हैं। तो जैसे प्लेन मिरर की रेडियस जो होती है इनफाइनाइट होती है, और यहाँ पे कहा यह जाता है कि अगर हम पर्टिकुलर सपोज करिए we velocity से प्लेन मिरर की तरफ मूव कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट भी आपका we velocity से अपोजिट डायरेक्शन में आता है, राइट। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट वस्तु की दूरी जो होती है प्रतिबिंब की दूरी बराबर होती है। इनफैक्ट तमाम तरह के एग्जामिनेशंस में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि अगर ये एक्स डिस्टेंस पे दिखता है आपका प्लेन मिरर से ऑब्जेक्ट एक्स दूरी पे है तो इमेज भी जो बनेगा एक्स दूरी पे ही बनेगा। अगर आप इमेज मिरर की तरफ भी वेलोसिटी से मूव करेंगे तो आपका जो आपकी तरफ ऑब्जेक्ट मूव करेगा we velocity से, तो जो रिलेटिव वेलोसिटी हो जाती है टू भी हो जाती है। और प्लेन मिरर की जो रेडियस होती है वो इनफाइनाइट होती है। जो इमेज फॉर्मेशन होता है वो इक्वल आकार का होता है, वर्चुअल इमेज होता है, हॉरिजॉन्टली इन्वर्टेड होता है। हॉरिजॉन्टली क्या होता है? इन्वर्टेड होता है। और if the man start moving, वो तो मैंने आपको बता ही दिया। तो ये आपको प्लेन मिरर के आपके कॉन्सेप्ट हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फिर आपसे पूछा जाए what is the uses of plane mirror, तो these are the uses of plane mirror. They are used in the looking. वापिस बात है, मैं अपने आप को सामने अगर देख रहा हूँ प्लेन मिरर में तो एक प्रकार से लुकिंग ग्लास होता है। सोलर कुकर्स होते हैं वो प्लेन मिरर के बन सकते हैं। Also used in the scientific instruments में भी यूज किया जाता है एंड तमाम तरह के स्कोप में भी आपको इस मिरर को यूज किया जाता है। तो ये एक छोटा सा वीडियो प्लेन मिरर पे था। तो मुझे उम्मीद करते हैं कि प्लेन मिरर के छोटे-छोटे बेसिक जो हम कम समयों में आप लोगों को कॉन्सेप्ट को बता सकते हैं वो मैंने बताने की कोशिश करी। और कल से आपकी प्रॉपर क्लास जो चल रही थी वो चलेगी कॉन्सेप्ट की फिजिक्स वाली 12 बजे। तो सभी विद्यार्थियों से रिक्वेस्ट है कि सेशंस को लाइक और शेयर किया करें और छोटे-छोटे क्लिप के माध्यम से जब कोई भी कॉन्सेप्ट को देखते हैं, जैसे आपको सोचो 5 मिनट आपने टाइम दिया, प्लेन मिरर से संबंधित जो क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस पे बन सकता है एप्लीकेशन बेस्ड या इसके कुछ आपकी प्रॉपर्टीज जो होती हैं वो सारी चीजें अगर क्लियर हो जाता है तो वो एक बहुत इफेक्टिव इंफॉर्मेशन होता है। तो गाइस सेशंस को लाइक शेयर करते रहिए। कल मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा कन्वेक्स और कॉन्केव मिरर के बारे में, उसका पूरा फार्मूला बताऊंगा और फिर उसके बाद उसको यूज करके करने का तरीका बताऊंगा और ये सारी चीजें हम कल फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो शुरू करेंगे हम आपको लेंस शुरू करेंगे, तो ये दिमाग में रखना, ठीक है। तो thank you being the part of this sessions. Hope कर आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे सेशंस को। और अगर आपको ATC का लाइव बैच चाहिए तो 23 जून से बैच स्टार्ट है, प्रॉपर डेडिकेटेड टेक और नॉन टेक का। आप लोग अड्डा के ऐप अथवा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जा करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं by the code of Y201। याद रखिएगा कोड जो आपको यूज करना है Y201।
You will get maximum discount. Maximum discount के लिए यही आपको कोड यूज करना है, एक चीज याद रखिएगा। बाकी सेपरेट वीडियो कोर्स भी हैं, आप उसको भी देख सकते हैं। फिजिक्स का अलग से वीडियो कोर्स है, मैथमेटिक्स का अलग से वीडियो कोर्स है और टेक और नॉन टेक का अलग से है। सभी आप अड्डा के ऐप अथवा वेबसाइट पर जाकर के आप सर्च कर लेना, बस get an engineering segment select करना, उसमें आप सर्च कर लेना AAI, ठीक है। तो अगर वीडियो मेरा अच्छा लगा तो आप लोग सेशंस को लाइक करिए। और अभी मेरी क्लास है दो बजे ATC के बैच में, तो अगर आप सभी लोग जो लोग जुड़ नहीं पाए हैं उस बैच में जरूर जुड़िएगा, है ना, सो that कि रियल टाइम इंफॉर्मेशन आपको बेहतरीन कॉन्सेप्ट का सेशन मिल सके। प्रॉपर टेक और नॉन टेक का डेडिकेटेड बैच चल रहा है फिजिक्स का, ATC का। Thank you.